यह मेरा पहला वीडियो है और मैं इस वीडियो में आपको दिखाने जा रहा हूँ कि जो कीबोड है उसके बैक्ग्राउंड में आप अपना फोटो या कोई कस्टम इमेज कैसे सेट कर सकते है उसके लिए सबसे पहले आपको एक थर्ड पर्टी अप्लिकिसन लेना होगा प्ल अप्लिकिसन लेने के बाद इन्स्टॉल करें और उसे उपन करें यह तच पर यह जिर इसके बाद एक मिनटा आपन कर ले तीम सेट करने अके लिए नेट लगता है सो अपन करें अबी फिर यहां पे दो अप्सन आएंगे पोपिलर और इंस्टोलिड पर जाओ फिर यहां पे प्लस फोट आइकोन है यहां पे क्लिक करें कैमरे का इकोन धाज़ा उसके बाद फोटो चूज करें गैलरी में से यहां क्लिक भी यु कर सकता है जो फोटो आपको सेट करनी होगा चूस करें जैसे मैं भी यहां पर यह करता हूँ फिर फोटो को क्रोप कर ले ओके इसके बाद यह फोटो हो गई सेट इसके बाद आप जो टेक्स्ट कलर है यह यह भी चेंड कर सकते हैं ब्लैक, पिंक, औरेंज, यलो, ग्रीन और इसे फिर यह कीबोर्ड के डो ट्रांस्परेंसी है अब यह भी से चेंड कर सकते हैं जैसे कि यह भी इस पर ब्लैक नहीं भी मैं वाइठ ही रखता हूँ इसके बाद जस्ट सेट करें इसके बाद थीम चेंड जाएगा इसके बास आपको त्हीम अप्लाइ करना है इसको फ़र क्लिप करके यह पहले से अपलाएएज इसको आप एडिट भी कर सकते हैं यह आप डिल इलेट भी कर सकते हैं अगर आपको फोटो चेंड करनी है तो दैव फीर सग्या लादी में जाए जो फोटो अप्लाई करनी है जैसे कि अभी मैं यह करता हूँ जो यह होगा ही चेंज सेव फिर बैक जाए अब पर इस अप्लिकेशन से बहुत सारे कस्टमाइशेशन में कर सकते हैं टैच पर के जैसे कि साउंड में उट करें और की बोड की आपेरंस हाईट के नहीं करनी है मैं नॉर्मल तो इतना ही रखता हूँ फिर इस कीबड को आप उठाग सब्सक्राइशन कर सकते हैं और फिर इसमें समार्ट इन्पुट भी है इसमें स्मार्ट वर्ड गेस्टर है और सेंटेंस गेस्टर दोन है अधर आपको मेरे वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें और और वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें अगर आपको कोई प्राब्लम होती हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें थैंक्यू फॉर वाचिंग में विए